आज की class में सबसे पहले हम लोग GK और Current Affairs के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस का revision करेंगे और लास्ट में आज के महत्वपूर्ण Current Affairs को देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की थीम क्या थी? तो इस बार जो आपका किस क्रम का अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस था, तो आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस था। और इस बार की जो थीम रखी गई थी वो थी आपकी मानवता के लिए योग, यानी कि योगा for ह्यूमैनिटी। और आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का आयोजन कहाँ पर किया गया इस वर्ष? तो इस वर्ष ये आयोजित किया गया मैसूर, कर्नाटक में। स्वामी विवेकानंद योग यूनिवर्सिटी की स्थापना कहाँ पर की गई है? तो स्वामी विवेकानंद योग यूनिवर्सिटी आपके लॉस एंजल्स यूएसए में जो है इसकी स्थापना करी गई है। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप है और फीफा किसके लिए होता है? तो ये आपका फुटबॉल के लिए होता है, ठीक है ना। फुटबॉल का ये आपका वर्ल्ड कप है महिला का अंडर 17, तो इसका आयोजन किया जाएगा आपके भारत में। और इस बार की जो इसकी शुभंकर है, इसका शुभंकर क्या है? तो इसका शुभंकर है ईभा। ईभा क्या है? एक शेरनी है। ओके, नेक्स्ट हमारा है फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2026 का आयोजन किया कहाँ पे होगा? तो 2022 का आयोजन तो आपके दोहा कतर में होगा इस वर्ष, लेकिन अगला जो है 2026 में जो होना है उसका भी आयोजन स्थल घोषित कर दिया गया है। तो इसका आयोजन किया जाएगा अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको से जो है देशों में। ओके, हाल ही में डियोगे डिएगो मैराडोना का निधन हो गया। ये किस देश के फुटबॉलर है? ये काफ़ी महान फुटबॉलर थे आपके, ठीक है ना। तो ये इनसे आपका पूछा जा सकता है कि ये किस देश से संबंधित है, तो ये अर्जेंटीना के फुटबॉलर थे डिएगो माराडोना। ओके, नेक्स्ट हमारा है, अगर ये आपका मस्तिष्क से संबंधित क्वेश्चन है दो तीन, अग्र मस्तिष्क के हिस्से में कौन-कौन शामिल हैं? तो मस्तिष्क में अग्र मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क होते हैं, जिनमें से आपके कौन-कौन से पार्ट अग्र मस्तिष्क में शामिल हैं? तो ये है आपका सेरेब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस, ये आपके अग्र मस्तिष्क का पार्ट है। जबकि पश्च मस्तिष्क यानी कि जो आपका पिछला मस्तिष्क है, इसके इसमें जो है इस हिस्से में कौन-कौन शामिल होता है? तो इसमें होता है आपका सेरेबेलम और मेडुला ऑब्लंगेटा, ठीक है ना। तो अग्र मस्तिष्क में सेरेब्रम, थैलेमस, हाइपोथैलेमस और पश्च मस्तिष्क में सेरेबेलम और मेडुला ऑब्लंगेटा पाया जाता है। मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग अगर पूछ लिया जाए तो ये होता है आपका सेरेब्रम, जो कि आपके अग्र मस्तिष्क में पाया जाता है। मानव मस्तिष्क में याददाश्त स्मरण शक्ति का नियंत्रण ये किसके द्वारा होता है? तो याददाश्त से संबंधित आपका कौन है? तो ये आपका सेरेब्रम है, जो कि मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग भी है। मानव मस्तिष्क में ताप नियंत्रक, जो आपका भूख प्यास लगता है, नींद लगती है, प्यार और नफरत होता है, ये किस जो है पार्ट का कार्य है? तो ये होता है आपके हाइपोथैलेमस का कार्य। ओके, नेक्स्ट हमारा है मानव शरीर का संतुलन के लिए कौन सा भाग जिम्मेदार है? मस्तिष्क का कौन सा भाग जिम्मेदार है मानव शरीर के संतुलन के लिए? तो जो आपका सेरेबेलम होता है, पश्च मस्तिष्क का पार्ट, ये आपका जो है जिम्मेदार है मानव शरीर के संतुलन के लिए। ओके, तो स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल exam sahpathi में। हम लोग देख रहे हैं डेली घटना चक्र और samasamayiki सार की class को, जिसमें हम लोग डेली Current Affairs और GK का revision करते हैं। ये हमारा 135 सीरीज़ है। अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा Telegram पे, Instagram पे और Facebook पे हमें Follow कर सकते हैं। ये सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होगी क्योंकि Current Affairs और GK हर एक exam में पूछी जाती है। तो आइए कंटिन्यू करते हैं आज की class को। किस भारतीय राज्य ने सुरक्षा मित्र परियोजना नामक वाहन निगरानी प्रणाली की शुरुआत की है? तो ये एक वाहन निगरानी प्रणाली है जिसमें एक जीपीएस लगाया जाएगा आपके वाहन में, ठीक है ना। तो ये आपका इस परियोजना का नाम रखा गया है सुरक्षा मित्र परियोजना और ये केरल राज्य के द्वारा प्रारंभ की गई है। महिला उद्यमियों को पाँच लाख पाँच लाख रुपए तक का आसान लोन उपलब्ध कराने के लिए मातृशक्ति उद्यमिता योजना किस राज्य के द्वारा प्रारंभ की गई? तो मातृशक्ति उद्यमिता योजना आपके हरियाणा सरकार की है, जिसमें महिला उद्यमियों को पाँच लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा। पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो पंडित रविशंकर जो है ये आपके सितार से संबंधित हैं, ठीक है। अगला हमारा है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो उस्मा उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का संबंध है आपके सहनाई से, ठीक है ना। और इन्हें जो है भारत रत्न भी प्रदान किया गया है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को। पंडित भीम जैन भीमसेन जोशी ये क्या है? तो ये एक शास्त्रीय गायक हैं, ये भी याद रखेंगे, शास्त्रीय गायक हैं। और इनका संबंध किस घराने से है? तो इनका घराना पूछा जाता है, तो इनका घराना है किराना घराना। तो किराना घराने से संबंधित है पंडित भीमसेन जोशी, जो कि एक शास्त्रीय गायक हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं पूछ लूँ आपसे कि भजन सोपोरी का अभी हाल ही में निधन हो गया, तो भजन सोपोरी जो है ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे, ठीक है ना। जम्मू कश्मीर से संबंधित है भजन सोपोरी, ठीक है। तो ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे, तो ये आपको कमेंट करके बताना है। पहली संगीतकार जिन्हें भारत के लिए सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न उन्नीस सौ अट्ठानवे से सम्मानित किया गया, तो ये याद रखना कि उन्नीस सौ अट्ठानवे का मतलब है कि भारत रत्न इनको उन्नीस सौ अट्ठानवे में प्रदान किया गया था। ये पहली संगीतकार थी जिनको जो है भारत रत्न प्रदान किया गया, ठीक है। तो इनका नाम था एम एस सुब्बुलक्ष्मी, ठीक। तो पहली संगीतकार जिन्हें जो है भारत रत्न प्रदान किया गया, और ये कब प्रदान किया गया था? उन्नीस सौ अट्ठानवे में। तो ये थी आपकी एम एस सुब्बुलक्ष्मी, कहाँ की थी? तमिलनाडु की। नेक्स्ट हमारा है पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो पहली बार स्टार्ट किया गया लता मंगेशकर के नाम से पुरस्कार, लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार, और ये प्रदान किया गया पहली बार नरेंद्र मोदी को। लोसर फेस्टिवल, स्पितुक गस्टिर फेस्टिवल और हेमिस फेस्टिवल, ये तीनों अलग अलग फेस्टिवल हैं। ये कहाँ पे मनाए जाते हैं? तो ये मनाए जाते हैं लद्दाख में, ठीक है ना। नेक्स्ट हमारा है लोसांग महोत्सव। तो लोसांग जो है ये कहाँ का त्यौहार है? तो लोसांग आपका सिक्किम का है, जबकि लोसर कहाँ का है? तो लद्दाख का, ठीक, अंतर याद रखेंगे।
ओणम, मकर विलक्कू त्यौहार, कलपथी रथ महोत्सव और त्रिशूर पूरम फेस्टिवल। त्रिशूर पूरम को क्या कहते हैं? तो त्रिशूर पूरम को उत्सवों की माँ भी कहा जाता है, ठीक है। और ये फेस्टिवल कहाँ पे मनाए जाते हैं? तो ये मनाए जाते हैं आपके केरल में। कलपथी रथ महोत्सव, त्रिशूर पूरम, ये सब अभी हाल ही में मनाए गए थे। मकर विलक्कू भी आपका कहाँ का है? केरल का। और ओणम भी कहाँ का है? केरल का। ट्यूलिप फेस्टिवल, हेरात हेराथ महोत्सव, कंचोथ महोत्सव और आपका खीर भवानी मेला, इसका आयोजन कहाँ पे किया गया? तो खीर भवानी मेला का आयोजन अभी हाल ही में हुआ था जम्मू कश्मीर में, ठीक। कंचोथ फेस्टिवल होता है, हेरात फेस्टिवल जो है महाशिवरात्रि से संबंधित है और ट्यूलिप फेस्टिवल भी जो है आपके कहाँ पे होता है? ये आपके जम्मू कश्मीर में होता है। मांडू महोत्सव, निमाड़ी महोत्सव और खजुराहो महोत्सव, इसका आयोजन कहाँ होता है? तो खजुराहो का संबंध आप सब जानते हैं मध्य प्रदेश से है। तो मांडू महोत्सव, निमाड़ी महोत्सव और खजुराहो महोत्सव ये आपके मध्य प्रदेश से संबंधित है। ओके, गुजरात राज्य का कौन सा ग्राम पंचायत भारत की प्रथम बालिका ग्राम पंचायत बन गया है? तो ये गुजरात की आपकी प्रथम आपका एक ग्राम पंचायत है जो कि भारत की प्रथम बालिका ग्राम पंचायत बन गया है। ये है आपकी कुनरिया ग्राम पंचायत, ठीक है। किस राज्य में है? तो गुजरात राज्य में है। विश्व का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा फूल है रेफ्लेसिया। तो ग्राम पंचायतों से संबंधित एक दो क्वेश्चन मैं पूछूँ तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि पहली जो है आपकी कार्बन मुक्त जो है ग्राम पंचायत कौन बन गई है वो बताइएगा, और आपका सैनिटरी नैपकिन फ्री जो है पंचायत कौन सी बन गई है, ये आप लोग दोनों कमेंट करके बताना। एक दो दिन पहले आपको बताया गया था। तो विश्व का सबसे बड़ा फूल कौन सा होता है? तो ये होता है आपका रेफ्लेसिया। और अगर आपसे पूछ लिया जाए सबसे छोटा फूल कौन सा होता है तो इसका नाम है वोल्फिया, ठीक है ना। यह भी हाल ही के जो है आपके एग्जाम्स में, रेलवे के एग्जाम्स में पूछ लिए गए थे। लवणीय जल में मिलने वाले पौधों को क्या कहा जाता है? तो जो लवणीय जल यानी कि आपके सेलाइन वाटर में मिलते हैं इनको कहा जाता है हेलोफाइट। जबकि आपके जो मरुस्थलीय क्षेत्र में पौधे पाए जाते हैं इनको क्या कहा जाता है? तो मरुस्थलीय क्षेत्र में मिलने वाले पौधों को बोला जाता है आपका जीरोफाइट। किस संस्थान को शिक्षा में आईसीटी का उपयोग करने के लिए 2021 के लिए यूनेस्को का किंग हमद बिन ईसा अल खलीफा पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो ये तो प्रदान किया गया है पीएम ई विद्या योजना को। और पीएम ई विद्या योजना का संचालन कौन कर रहा था? तो ये कर रहा था आपका केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान। तो पीएम ई विद्या योजना भी आप याद रखेंगे और केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान को भी आपको याद रखना है। इन्हें जो है यूनेस्को का किंग हमद बिन ईसा अल खलीफा पुरस्कार प्रदान किया गया है। ओके, नेक्स्ट हमारा है भारत के राष्ट्रपति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद देख लेते हैं। अनुच्छेद बावन में जो है ये कहा गया है कि भारत का क्या होगा, एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तिरपन में राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्ति जो है दी गई है। कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होगी? तो ये आपकी राष्ट्रपति में निहित होगी। अनुच्छेद चौवन के अंदर बताया गया है कि राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल कौन होगा। तो राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में जो है आपके कौन कौन शामिल हैं ये आपको बताया गया है। आप लोग कमेंट करके बताना कि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में कौन कौन शामिल होता है।
अनुच्छेद 55 क्या है? तो अनुच्छेद 55 जो है ये आपका राष्ट्रपति के निर्वाचन की विधि है, जो कि आपका होता है एकल संक्रमणीय मत पद्धति होता है, ये आपका राष्ट्रपति के निर्वाचन की विधि होती है। अनुच्छेद छप्पन में हुए आपका राष्ट्रपति का कार्यकाल, जो कि कितना वर्ष होता है, आपका पाँच वर्ष के लिए होता है। अनुच्छेद साठ में जो है राष्ट्रपति की शपथ है, तो शपथ जो है राष्ट्रपति किसके सामने लेता है? तो ये आपके सुप्रीम कोर्ट के जो आपके मुख्य न्यायाधीश हैं उनके सामने जो है शपथ लेता है। अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग है, तो राष्ट्रपति पर जो महाभियोग है ये संसद के किसी भी सदन में लाया जा सकता है, ठीक है ना, संसद के किसी भी सदन में इसको लाया जा सकता है महाभियोग। अनुच्छेद बहत्तर में क्या है कि राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति है, तो राष्ट्रपति जो है किसी भी प्रकार का जो है आपका जो दंड दिया गया है उसको क्षमा कर सकता है। ओके, अनुच्छेद 123 में है राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जारी करने की शक्ति, ठीक, तो राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 123 में। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि राज्यपाल के अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अनुच्छेद में है, तो ये आप लोग कमेंट करके बताना कि राज्यपाल के अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अनुच्छेद में है। नेक्स्ट हमारा है विश्व संगीत दिवस, ये कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष बीस जून, इक्कीस जून को, सॉरी इक्कीस जून को विश्व संगीत दिवस मनाया जाता है और 21 जून को ही आपका क्या होता है, योगा दिवस भी होता है, ये आपको पता है। विश्व पर्यावरण दिवस कब होता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस भी आपका क्यों क्यों कब होता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस यहाँ पे गलत लिखा है, विश्व पर्यावरण दिवस आपका पाँच जून को होता है, ठीक है ना। यहाँ पे योगा लिखना था लेकिन मैंने यहाँ पे पर्यावरण लिख दिया है, सॉरी। अब आगे देखते हैं हम लोग। तो आइए अब देखते हैं 22 जून 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs को। योग के विकास और संवर्धन में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार 2022 अभी प्रदान किए गए, ठीक है ना। और ये पुरस्कार जो है दो श्रेणियों में प्रदान किया गया, एक तो व्यक्तिगत तरीके से प्रदान किया गया और दूसरा एक संगठन को प्रदान किया गया, जिनमें से जो है दो व्यक्तियों को प्रदान किया गया और दो जो है आपके संगठनों को प्रदान किया गया। तो पहले हम लोग व्यक्तिगत देखते हैं। तो ये आपके भिक्खु संघ सेना को जो है दिया गया है, जो कि कहाँ के हैं? तो लेह लद्दाख के हैं, ठीक है, व्यक्तिगत पुरस्कार में। और इसके अलावा जो है श्री मार्कस विनियस रोजो रोड्रिक्स को भी दिया गया, जो कि कहाँ के हैं? ये आपके ब्राज़ील से संबंधित हैं, ठीक। तो भिक्खु संघ सेना लेह लद्दाख के और आपके मार्कस विनियस रोजो रोड्रिक्स कहाँ के हैं? ये ब्राज़ील के। इन्हें जो है प्रधानमंत्री पुरस्कार 2022 व्यक्तिगत श्रेणी में दो लोगों को दिया गया। इसके अलावा जो है दो लोगों को आपके संस्थागत श्रेणी में दिया गया, तो ये दो संगठनों को दिया गया है। एक तो आपका द डिवाइन लाइफ सोसाइटी है, जो कि कहाँ के है? उत्तराखंड की है, ऋषिकेश उत्तराखंड की। और दूसरा आपका ब्रिटिश व्हील ऑफ योग, जो कि कहाँ का है? ये आपका यूनाइटेड किंगडम का है। तो इन दो संस्थाओं को और ऊपर जो है दो व्यक्तियों को, तो इन चार लोगों को क्या, चार को क्या प्रदान किया गया? प्रधानमंत्री पुरस्कार योग के संवर्धन और विकास के लिए प्रदान किया गया।
खाड़ी क्षेत्रों में भारतीय नौसेना की मजबूत उपस्थिति के लिए ऑपरेशन संकल्प का कौन सा संस्करण प्रारंभ किया गया? तो याद रखना कि खाड़ी सेना में, खाड़ी क्षेत्रों में जो आपकी भारतीय नौसेना है उनकी मजबूत उपस्थिति के लिए आपका ऑपरेशन संकल्प है, ठीक। तो यही आपसे पूछा जाएगा कि ऑपरेशन संकल्प के तहत जो है और इसमें जो कौन सा आपका भारतीय सेना का जहाज है, तो आईएनएस तलवार जो है ये इसमें जो है कार्यरत है, ठीक है, आईएनएस ऑपरेशन संकल्प के अंतर्गत। और ये भारतीय सेना का जो है तीसरा संस्करण था, ठीक। नेक्स्ट हमारा है, किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा मुख्यमंत्री मातृशक्ति योजना और पोषण सुधा योजना की शुरुआत की गई है? तो मुख्यमंत्री मातृशक्ति योजना और पोषण सुधा योजना ये गुजरात राज्य में प्रारंभ की गई और इसका प्रारंभ किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। मातृशक्ति योजना का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य गर्भावस्था से लेकर के मातृत्व के पहले एक हज़ार दिनों तक माता और शिशु दोनों को पोषण युक्त आहार उपलब्ध कराना है, ये आपके मातृशक्ति योजना का उद्देश्य है। और दूसरा जो आपका पोषण सुधा योजना है, इसका उद्देश्य आदिवासी महिला को दिन में एक बार पका हुआ भोजन उपलब्ध कराना है, ठीक है ना। तो आदिवासी महिला जो है उनको जो है दिन में एक बार पका हुआ भोजन उपलब्ध कराना पोषण सुधा योजना के अंतर्गत। और मातृशक्ति योजना में पहले गर्भावस्था से मातृत्व के पहले एक हज़ार दिनों तक माता और शिशु दोनों को पोषण युक्त आहार उपलब्ध कराना है। और दोनों योजनाएं कहाँ की हैं? गुजरात की हैं। किस देश की, देश में स्थित खुसबगुल झील राष्ट्रीय उद्यान को हाल ही में यूनेस्को द्वारा बायोस्फीयर रिजर्व के नेटवर्क में जोड़ा गया? तो यूनेस्को द्वारा बायोस्फीयर के रिजर्व में जोड़ा गया किसको? तो ये मंगोलिया का है खुसबगुल झील राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है ना। तो मंगोलिया से संबंधित है। मंगोलिया की राजधानी का क्या नाम है? अगर आप लोगों को याद हो, कल आपको बताया गया, तो आप कमेंट करके बताना कि मंगोलिया की राजधानी का क्या नाम है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन कहाँ पर किया है? तो मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र आपका ब्रेन रिसर्च सेंटर करके है, ठीक है ना। और इसका उद्घाटन किया गया आई I S C Bengaluru में, ठीक है। बेंगलुरु कहाँ पे है? तो ये आपका कर्नाटक राज्य में स्थित है। तो आई I S C Bengaluru में आपके मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट हमारा है, जून 2022 में कौन अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल इतिहास में संयुक्त पाँचवें सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए हैं? तो पाँचवें सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी फुटबॉल में कौन बन गए हैं? तो वो बन गए हैं आपके सुनील छेत्री, जो कि कहाँ के हैं? तो ये आपके भारत के हैं। तो कौन से क्रम के, कौन से नंबर पे हैं? ये पाँचवें नंबर पे हैं, ठीक है ना, सुनील छेत्री जून 2022 में। हाल ही में किस देश के तट पर दुनिया का सबसे बड़ा पौधा, तो ये पौधा यानी कि वृक्ष नहीं है, ये प्लांट है, ठीक है ना, जिसका विस्तार जो है आपके समुद्र में, समुद्र के अंदर है, ठीक। तो ये आपका ऑस्ट्रेलिया में खोजा गया है और इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है पोसिडोनिया ऑस्ट्रालीज, ठीक है। तो पोसिडोनिया ऑस्ट्रालीज दुनिया का सबसे बड़ा पौधा है। लगभग जो है 180 जो है वर्ग किलोमीटर में इसका जो है खोज किया गया है, ओके।
नेक्स्ट हमारा है, कोलंबिया का नया राष्ट्रपति किसे चुना गया है? तो कोलंबिया का जो नया राष्ट्रपति चुना गया है वो है आपके गुस्तावो पेट्रो। ओके, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। किस देश में दास प्रथा का अंत करने के लिए प्रत्येक वर्ष 19 जून को जून टिंथ फेस्टिवल मनाया जाता है? तो अमेरिका में जो है दास प्रथा का अंत करने के लिए प्रत्येक वर्ष 19 जून को जून टिंथ फेस्टिवल जो है ये मनाया जाता है। ओके, तो ये हमारे महत्वपूर्ण Current Affairs और GK के revision थे। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे लगे होंगे। तो आप वीडियो को अब तक लाइक कर चुके होंगे। वीडियो अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा जो भी किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, क्योंकि Current Affairs और GK हर एक exam में आपकी इंपॉर्टेंट होती है। तो अगर आप यहाँ तक वीडियो अभी तक देख रहे हैं तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।